जय माता दी दोस्तों, शारदीय नवरात्रि की पावन पर्व पर आज हम आपको दिखाने जा रहे हैं नवरात्रि के पावन अवसर पर कन्या पूजन कैसे किया जाता है। यह एक महत्वपूर्ण धार्मिक अनुष्ठान है जिसमें नौ कन्याओं को देवी के रूप में पूजा जाता है। तो आइए जानते हैं कैसे इस पवित्र पूजा को सही तरीके से संपन्न किया जाए। अगर आप भी इस पावन पर्व के बारे में विस्तार से जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें। दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप हमारे इस छोटे से चैनल पर पहली बार आए हैं तो आपके सपोर्ट और प्यार की जरूरत है। प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और इस वीडियो को एक लाइक करके अपने दोस्तों के साथ ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, जिससे आपको ज्ञान भरी वीडियो सबसे पहले मिल सके। आइए अब जानते हैं कन्या पूजन 2024 का शुभ मुहूर्त। कन्या पूजन 2024 का शुभ मुहूर्त 11 अक्टूबर को है। इस दिन सुबह दस बजकर इकतालीस मिनट तक कन्या पूजन करना शुभ रहेगा। अष्टमी तिथि 10 अक्टूबर 2024 को दोपहर बारह बजकर इकतीस मिनट से शुरू होगी और 11 अक्टूबर 2024 को दोपहर बारह बजकर छह मिनट से समाप्त होगी। बाद नवमी तिथि का आरंभ होगा। 11 अक्टूबर को ही कन्या पूजन और व्रत करना उचित माना गया है। कन्या पूजन के लिए सबसे पहले आपको नौ कन्याओं को आमंत्रित करना होगा जो दो से दस साल की आयु के बीच हों। इस पूजा में एक बालक को भी सम्मिलित किया जाता है जिसे लंगूर कहते हैं। पूजा की तैयारी में आपको फूल, चंदन, रोली, मौली, अक्षत, कुमकुम, मिठाई, नारियल और दक्षिणा की आवश्यकता होगी। साथ ही खाने के लिए पूड़ी, हलवा और चने का प्रसाद भी बनाकर तैयार रखें। जब सभी कन्याएं आ जाएं तो उन्हें साफ और अच्छे से सजाए गए स्थान पर बिठाएं। उनका स्वागत सबसे पहले पैर धोकर करें। एक एक करके सभी कन्याओं और लंगूर के पैर धोएं और उन्हें तिलक लगाएं। तिलक के बाद उन्हें फूलों की माला पहनाएं। अब कन्याओं की पूजा शुरू करें। सबसे पहले मां दुर्गा के नाम का ध्यान करते हुए दीपक जलाएं। फिर सभी कन्याओं के पैरों की पूजा करें। उन्हें हल्दी, चंदन और कुमकुम का तिलक लगाएं। अक्षत और फूल चढ़ाएं और साथ ही देवी दुर्गा का आह्वान करें कि वे इन कन्याओं के रूप में आपके घर में निवास करें। अब पूजा के बाद इन कन्याओं को प्रसाद के रूप में पूड़ी, हलवा और चने का भोजन परोसें। सभी कन्याओं को भोजन कराएं और अंत में उन्हें दक्षिणा और कुछ उपहार भेंट करें। ये उपहार मिठाई, कपड़े या खिलौने भी हो सकते हैं। इस प्रकार कन्या पूजन नवरात्रि के सबसे महत्वपूर्ण अनुष्ठानों में से एक है। ये पूजा हमें नारी शक्ति की महिमा का बोध कराती है।
इस पवित्र अवसर पर कन्याओं को देवी के रूप में पूजना हमारे समाज की समृद्ध परंपरा है। कन्या पूजन के दौरान भूल से भी न करें ये काम, वरना हो सकती हैं मां दुर्गा नाराज। कन्या पूजन एक महत्वपूर्ण हिंदू धार्मिक अनुष्ठान है जो विशेष रूप से नवरात्रि के समय किया जाता है। यह अनुष्ठान देवी दुर्गा के नौ रूपों की पूजा करने के लिए किया जाता है, जिनमें कन्याओं को देवी के स्वरूप में माना जाता है। हालांकि इस पूजा के दौरान कुछ विशेष बातों का ध्यान रखना आवश्यक है ताकि पूजा सफल और शुभ फल देने वाली हो। 2024 में कन्या पूजन करते समय कुछ गलतियों से बचना चाहिए। और अशुद्धता का ध्यान रखें। पूजा के समय शारीरिक और मानसिक शुद्धता बहुत महत्वपूर्ण है। अशुद्ध वस्त्र या अशुद्ध मन से पूजा न करें। दो, कन्याओं के प्रति अपमानजनक व्यवहार। कन्या पूजन का उद्देश्य कन्याओं को देवी स्वरूप में सम्मान देना है। उन्हें किसी भी तरह से अपमानित न करें या उनके साथ दुर्व्यवहार न करें। थ्री, भोजन में अपवित्रता। कन्याओं के लिए तैयार किया गया प्रसाद या भोजन पूरी शुद्धता के साथ बनाया जाना चाहिए। भोजन बनाते समय स्वच्छता और सादगी का ध्यान रखें। चार, गलत तरीके से कन्याओं का चयन। कन्या पूजन के लिए चुनी गई कन्याएं दो से दस वर्ष की होनी चाहिए। उम्र से ऊपर या नीचे की कन्याओं का चयन पूजा विधि के अनुसार उचित नहीं माना जाता है। पांचवीं, अधूरी पूजा। कन्या पूजन में किसी भी प्रकार की जल्दबाजी या अधूरी पूजा से बचें। पूजा विधि का पूर्ण रूप से पालन करें और सभी मंत्रों व प्रक्रिया को सही ढंग से करें। छह, कन्याओं को अनदेखा न करें। पूजा के बाद कन्याओं को केवल भोजन कराने तक ही सीमित न रखें। उन्हें उचित सम्मान दें और विदा करते समय उन्हें वस्त्र, उपहार या दक्षिणा अवश्य दें। इन बातों का ध्यान रखकर आप कन्या पूजन को सही और सफल रूप से संपन्न कर सकते हैं, जिससे देवी दुर्गा की कृपा प्राप्त होती है। कन्या पूजन का समापन। कन्या पूजन का समापन शुद्ध और शुभ तरीके से करना महत्वपूर्ण होता है। इसे सफलतापूर्वक संपन्न करने के लिए निम्नलिखित चरणों का पालन किया जा सकता है। एक, कन्याओं का आशीर्वाद लें। पूजन के अंत में सबसे पहले उन कन्याओं का आशीर्वाद लें जिन्हें आपने पूजित किया है। उनके चरण स्पर्श करें और उनसे सुख समृद्धि और आशीर्वाद की कामना करें। दो, दक्षिणा और उपहार दें। कन्याओं को प्रसन्न करने के लिए उन्हें उपहार, वस्त्र और दक्षिणा दें। उन्हें भोजन भी कराएं। आमतौर पर हलवा, पूरी, चना आदि का प्रसाद दिया जाता है। तीन, आरती और धन्यवाद। कन्या पूजन की समाप्ति आरती से करें। इसके बाद देवी दुर्गा और पूजित कन्याओं को धन्यवाद करें कि उन्होंने आपका निमंत्रण स्वीकार किया और आशीर्वाद दिया। चार, विदाई। कन्याओं को विदाई देते समय उनका आदरपूर्वक स्वागत करते हुए उन्हें घर तक सुरक्षित पहुंचाने का ध्यान रखें।
पांचवा, समापन मंत्र। अंत में समापन मंत्र का उच्चारण करें, जैसे AUM शांति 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 या देवी स्तुति का जाप करें, जिससे पूजन का समापन होता है। ये ध्यान रखें कि पूजन को स्नेह, आदर और समर्पण भाव से करना चाहिए। धन्यवाद दोस्तों। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगले वीडियो में फिर मिलते हैं। जय माता दी।